हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल Fable Fact पे। आगे बढ़ने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑन कर लें ताकि आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए। इस सीरीज़ में हम स्टार्ट करने वाले हैं MCQs और VSA वेरी शॉर्ट आंसर्स। सारे चैप्टर्स के सॉल्यूशंस आपको यहीं पे मिल जाएंगे और आप बने रहें हमारे साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा video. The story of an invitation. आज हम करने वाले हैं Multiple Choice Questions को। और इससे पहले कि हम इस वीडियो को स्टार्ट करें, आप ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक करके इस स्टोरी के वीडियोस को पहले देख लें और समझ लें ताकि आप इन क्वेश्चंस को आसानी से कर पाए। और साथ ही आप एक पेपर और पेन लेके बैठे अपने आंसर्स को लिखते जाएं और चेक करें लास्ट में कि आपके कितने सही हुए हैं और कितने गलत हुए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो हमारे पहले क्वेश्चन से। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, who is the author of this story. इस स्टोरी के ऑथर कौन है? पहला ऑप्शन है क्रिस्टीना जॉर्जिना रोसेटी, दूसरा ऑप्शन lucy maud montgomery और थर्ड ऑप्शन है प्रभा चंद्रशेखर। तो हमारा सही आंसर है lucy maud montgomery. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Lucy Maud Montgomery was a dash author. ये कहाँ की ऑथर थी? पहला ऑप्शन है रशियन, दूसरा ऑप्शन है कैनेडियन और तीसरा ऑप्शन है अमेरिकन। तो सही आंसर है कैनेडियन। ये एक कैनेडियन ऑथर थी। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bertha Sutherland was the Grace's dash. Bertha जो थी वो Grace की क्या थी? First option roommate, second option classmate, third option close friend. तो उसकी रूममेट थी या classmate थी या क्लोज फ्रेंड थी? तो सही आंसर होगा रूममेट, वो उसकी रूममेट थी। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bertha was a dash girl. Bertha कैसी गर्ल थी? फर्स्ट ऑप्शन डार्क कॉम्प्लेक्शन, मतलब देखने में डार्क थी, अगली थी। नेक्स्ट है ब्यूटीफुल एंड सिंपल, देखने में सुंदर थी और सिंपल थी। और third option bright and pretty, बहुत ही ब्राइट थी। ब्राइट मीन यहाँ पे पढ़ने लिखने में तेज और अच्छी थी, प्रिटी थी, देखने में सुंदर थी। तो हमारा सही ऑप्शन होगा ब्राइट एंड प्रिटी। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash was quite alone in the world. कौन अकेली थी इस पूरे दुनिया में?
Option A Bertha, option B Grace, option C both. या Bertha थी या Grace थी या दोनों थी। तो हमारा सही आंसर होगा Grace. Grace इस दुनिया में बिल्कुल ही अकेली थी। लास्ट जो उसकी आंट थी उनके साथ रहती थी, उनका भी डेथ हो गया था और इस वजह से वो अब दुनिया में बिल्कुल अकेली थी। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Aunt Meg was the dash aunt. Aunt Meg किसकी आंट थी? Grace की, Bertha की या क्लर्कमैन की? तो हमारा सही आंसर है आंट मेग Bertha की आंट थी, जिन्होंने उसे लेटर लिखा था और उन्हें गर्मियों की छुट्टी में वहाँ बुलाया था। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, next day Bertha wrote a dash letter to aunt. Next day दूसरे दिन Bertha ने अपनी आंट को एक लेटर लिखा। कौन सा लेटर लिखा? A number formal, B secret, C confidential. तो उसने उन्हें एक कॉन्फिडेंशियल लेटर लिखा। कॉन्फिडेंशियल में ऐसी बातें कहना जो आप आंट मेग को तो बता रहे हैं लेकिन आंट मेग किसी और को नहीं बताएंगी, उनके बीच में ही ये बातें रहेंगी। तो ये जो लेटर है लिखा गया था उनके बीच में एक्सचेंज को लेकर के कि Bertha के जगह पे Grace को वहाँ पे बुला लिया जाए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Aunt Meg understood as usual as was and was perfectly. तो आंट मेग हमेशा की तरह बड़े ही समझदारी से समझ जाती है कि क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे ऑप्शन है परफेक्टली, अनविलिंग, विलिंग या नॉर्मल। तो हमारा ऑप्शन सही होगा यहाँ का विलिंग। वो हमेशा इन चीज़ों के लिए तैयार रहती है, वो कभी भी मना नहीं करती। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who was nearly bankrupt. कौन बैंकरप्ट हो गया, मतलब कि उसके सारे पैसे खत्म हो गए, Bertha, Grace या मार्गरेट। तो यहाँ पे सही आंसर होगा Bertha. Bertha ने, Bertha को जब लेटर मिला आंट मेग का कि उन्हें वहाँ पे समर वेकेशन के लिए बुलाया जा रहा है, तो Bertha इतना ज़्यादा खुश हो गई कि उसने सारे पैसे चॉकलेट्स के ऊपर खर्च कर दिए, जिससे उसने कहा कि मैं नियरली बैंकरप्ट हो चुकी हूँ, मेरे पास और पैसे नहीं बचे हैं। चलिए चलते हैं अब आज के लास्ट क्वेश्चन के तरफ। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, who adopted Grace. Grace को किसने अडॉप्ट कर लिया या गोद ले लिया? क्लर्कमैन ने, कार्टर ने या मार्गरेट ने? तो सही आंसर होगा मार्गरेट ने। आंट मार्गरेट ने, क्योंकि उनका कोई बच्चा नहीं था और उनके भाई, उनके जो बच्चे थे उनके भाई बहुत ज़्यादा लालची थे, ग्रीडी थे, इस वजह से आंट मेग उनके बच्चों को गोद नहीं लेना चाहती थी। इस वजह से उन्होंने Grace को गोद ले लिया या अडॉप्ट कर लिया। तो आज के लिए इतना ही। आप अपने comment, इस comment में बता सकते हैं कि आपने कितने मार्क्स सही किए। Thank you.
Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe our channel. If you like this video, please share with your family and friends. Also comment below your suggestion for betterment. Thank you so much for your support.